ये खाना ऐसा होना चाहिए देखनी में जिसे देखती के साथ ही खाने का मन तरहीं स्भीमशी ही हमारी डेश है जिसे देखने में बहुत अच्छी लग रगे है तो खांए तो छामर अच्छी होगी शामा कुकिंग चैनल में आप बहुत बहुत फ़ागत है आज पर हम एक नई recipe लेके आएं तो आज की recipe हमारी आलू शिम्ला मिर्च की चटपटी और स्वादिस सब्जी बनाने जा रहे हैं तो बहुत अच्छे बनने वाली है देख लेते हैं क्या के चाहिए हमें यह हमने दो आलू को दो के अच्छे ज़िक कर लिया है और यह हमने शिम्ला मिर्च लिए और यह एक इंच अधरक घिस के लिए हैं हमने और यह दो हरी मिर्च लिया है और ये हम थोड़ा सा स्पाइसी बनाएंगे तो हमने ये स्लिट करके कम तीखी वाली हरी मिचली है जो हम साबूर डालेंगे और ये हमारे एक मीडियम साइस का प्याद है जो हमने बारी बारी कट करके रखा है और यह हमारी टमाटर की क्रेवी है हमने इसमें दो टमाटर लिए जो मिक्सिकर के लिए है चले फिर इसको तयार करते हैं पहले हम आलू और शिम्ना मिर्च को फ्राइ कर लेंगे जिससे हमारी सब्जी में एक अच्छा था टेस आएगा प्राइपन में हम ओलेंगे थोड़ा प्राइपन के लिए इसको अड़्रस चमच तेल हमारा गरम हो चुका है सबसे पहले हम इसमें आलू फ्राइपन करेंगे जब तक हमारे आलू फूरे से प्रिस्की नहीं हो जाते है हमारे आलू फ्राइय हो चुके है हलका हलके इंके बड़ कलर आ गया तो अब रमिंपन को निकाल लेंगी कि मुला मिझे में बहुत पंड़ श्राई करना है कि फ्राइभना नहीं हमें आधी क्रंके बेर आचना एकारा तक सब्राइभनार करना है ज्यादophone कि अबना इसको हमारे किना मिल्ट को चूके यह से निकाल लेंगे कड़ाई अंबेली है कड़ाई में हम डालेंगे तीनचा चमच सर्सो का वेल तेल हमारा अच्छी से गरम हो चुका है अब हम इसमें 1.5 प्री स्पूम जीरा डालेंगे जीरा हमारा अच्छी दर्ث से ग मुझे चूका है अब हम इसमें 1.5 पिसावा धनिया डालेंगे और इसको बूंगे और धनिया डालते समय हमें गैस को बिल्कुल क्ऩश्तो अंब दकनाए और इसके बासे बालेंगे अपनि कटीव है प्याज दहिया डालने से पहले यह होता है कि सब्स्वास सब्जी का और बढ़ जाता है अब हम प्यास को भूनेंगे, सौफ्ट होने तब डाल गेंगे अपनी हरेमिक जो हमने काटके रखिए अद्रब गिताओं अब हमारी प्यास सौफ्ट होची है अब इसमें हम मेक्सिकिया वर टमाटर एड कर देंगे टमाटर क्यूरी हमारे टमाटर जल्दी से गल जाएं तो उसमें स्वाधन का नमक डाल रहें अब फ्रीश्वूम नमक आद बाद में भी डाल सकते हैं अगर कंप लगे तो अब हमारे टमाटर काफी गल चुके हैं आपने सूखे मसारले एड कर देंगे टीस्पून हल्दी कि अब देड समस्ट की बराबर ढनिया पॉडर और वन पूर टीस्पून इसमें डाल राएं लाल मिर्च पॉडर मिर्च हम इसले कम रख रहे हैं कि हमने लाल भी यूज करें और साथ में हरी भी यूज कर रहे हैं मारी ग्रेवी काफी सूखी हो गई है तो इसमें थोड़ा पानी अड़ कर लेंगे लगमत दो थीन चमच अब मसालों को भी बगा लेंगे अच्छी तरह से हम इसमें मिलाएंगे एक चमच कश्मीरी लाल मेट एक अच्छी से कलर के लिए इसे ढखके एक डू मिनिट के लिए पकाएंगे जिसने हमारी ग्रेवी तेहल से अलग हो जाए एक बाद चेक कर लेंगे अब इसमें हम एड करेंगे अलेंगे इसमें दो चमच प्रेश मलाई इसे बहुत ही अच्छा टेस आता है इसी भी सब्जी का एक मिनिट के लिए पकाएंगे एक डिड़ मिनिट के लिए जब तक हमारी मलाई डंग से पकने जाती है एक मिनिट के लिए ठकके पकाएंगे एक बाद फिर चेक कर लेंगे देकिव फ्रेंट कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है हमारी चारा तेल उपर आगया है अब हमारी ग्रेवी अच्छे से पक शकी है अब इसमें हम गॉइल के वे अपने आलू में लाएंगे यालू को थोड़ा पकनी में टाइम लगता है इसलिए आलू पहले मिक्स करेंगे ब और बहुत थोड़ी इसमें 1-4 टी-स्पिन के बाराबर ताली मिच डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे आलू जल्दी से गल जाए और बहुती कम पानी डालेंगे इसमें इसको डखके पकाएंगे हम, 10 मिनट के लिए, लगबख 10 मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं, बहुत अच्छा कलर आया है, अपनी शिम्ला में चैट कर देंगे, शिम्ला में जालगे हम इसको ज़्यादा देतर नहीं पकाएंगे, लगबख 5 मिनट के लिए कुकिंग करेंगे इसके लिए, पांच मिनट के लिए ढक्के पका लेंगे इसको, सब्जी को एक बाद चेक कर लेंगे, सब्जी हमारी पर चुके है, अब इसे हम सर्फ कर लेते हैं, जोसे ज़्यादा पकाएंगे तो शिम्ला मेंच सब्जी सर्फ कर दी है, जो देखने में बहुत ही अच्छी लग रहे है, खाने में भी बहुत टेस्टी होगी, तो आप एक बार जरूर बनाएए इसको चटपटी चिम्ला मेंच आलू की सब्जी, अगर आपको यह रस्ती भी पसंद आई हो, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर करना न भूलेगा, और वीडियो देखने के लिए आप सबका थैंक्स, मिलते हैं नेक्स वीडियो में.